हेलो दोस्तों, मैं हूं सुदेश और आज की वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। तो आज की वीडियो में मैं बना रही हूं bathua ka raita. तो बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है रायता मैंने। तो रायता बनाने के लिए यहाँ पर मैंने बथुआ है जो इसे साफ़ कर लिया है। ऊपर से ये कच्ची कच्ची डंडी वाली है, तोड़ ली है इनको अच्छी तरीके से और इनको पानी में धो लेते हैं। यहाँ पर मैंने दो बार बथुए को अच्छी तरीके से धोकर साफ़ कर लिया है। और यहाँ पर एक कढ़ाई ली है, आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं, भगोना या कुछ भी। इसे पाँच मिनट के लिए पकाएंगे, बस इसका कलर चेंज हो जाए, इस, इसको इतना ही पकाएंगे। तो यहाँ पर देखिए पाँच मिनट हो गए हैं, ये पूरी तरीके से पका नहीं है और इसे थोड़ा सा हल्का सा ठंडा कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं ये रायता है जो दही में बनाने वाली हूँ, आप चाहे तो लस्सी में बना सकते हैं। और ये दही थोड़ी गाढ़ी है, मैं इसको पतला कर लेती हूँ। और यहाँ पर देखिए एक मैंने मिक्सर जार लिया है, इसमें दो तीन हरी मिर्ची और नमक डालकर इसे पीस लिया है। और अब इसी में ये बथुआ है थोड़ा हल्का ठंडा हो गया था, इसी में मैंने इस बथुए को पीस लिया है। इस तरीके से, बिल्कुल बारीक नहीं किया है, हल्का सा ये थोड़ा सा इसमें मोटापन है। तो मैंने दही भी पतला कर लिया तो और ये इसके अंदर डाल दिया और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर नमक डाल दिया है मैंने, मिर्च डाल दी है और इसमें मैं तड़का लगाएंगे एक जीरे हींग का। और तड़का लगाने के लिए यहाँ पर देखिए मैंने एक गैस पर कड़ची रखी है, इसे गर्म कर लेते हैं। ये गर्म हो गया, इसमें तेल डाला और जीरा हींग डालकर और देगी मिर्च का एक तड़का लगाया है, देखिए इस तरीके से। और तड़का हमारा लग गया है, रायता बिल्कुल एकदम से तैयार है। तो बहुत सिंपल है इस तरीके से रायता बनाना और बहुत बहुत टेस्टी लगता है। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाइए रायता। तो छोटा सा वीडियो है, आप लोगों को पसंद आता है लाइक कीजिए और कमेंट में बताइए कैसा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्यारा सा कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।